जिन्दगी में हमेशा सही के साथ खड़े रहे, भले ही आपको अकेला ही क्यों न रहना पड़े? इस दुनिया की कोई भी डिग्री आपका भविश्य सुनिश्चित नहीं कर सकता, इस दुनिया के 80% अरपपतियों के पास कोई डिग्री नहीं है. एक इच्छा से कुछ नहीं बदलता, लेकिन एक दृढ़ निश्चा इस पूरी दुनिया को बदल सकता है. जिन्दगी की सुन्दर्ता इस इस बात से नहीं है कि आप जिन्दगी में कितना खुश रहते हैं, बलकि इस बात से है कि कितने लोग आपकी वजह से खुश रहते हैं. असफलता भले ही जीवन में नकारात्मकता लाती है. परंतु सफलता के महत्व के बारे में जानने के लिए असफलता का ग्ञान होना जरूरी है. अपने आपकी तुलना कभी किसी से मत करे. यदि आप ऐसा कह रहे हैं, तो आप अपने आपको बेज़़द कर रहे हैं. पूरा कीजिए, आपका आसान का खुद बखुद पूरा हो जाएगा। जिन्दगी में ऐसा बनो कि लोग आपके आने का इंतजार करें, जाने का नहीं। जिन्दगी में दौलत का होना जरूरी नहीं है, लेकिन जिन्दगी में सुकून का होना बहुत जरूरी है। जिनके पास अपने सपनों को पूरा करने के द्रिड संकल्प होता है, कोई भी परिस्थिती उन्हें उनके सपनों को पूरा करने से नहीं रुख सकता। जिनके पास बहाने नहीं होते, अक्सर वही लोग काम्याब होते हैं। समझदार व्यक्ति कभी इतिहास नहीं रचता, वह केवल इतिहास को पढ़ता है, इतिहास वही रचता है जो अपने लक्ष के प्रती पागल और जिद्धी होता है, मुकाबला ऐसे करो कि अगर हार भी जाओ तो जीत से ज्यादा तुम्हारे हार के चर्चे हो, आपकी सोच 10 साल बाद कोई आपसे ये नहीं पूछेगा कि आपकी गरल फ्रेंड है या नहीं, बल्कि हर कोई आपसे ये पूछेगा कि इस दुनिया में तेरी हैसियत क्या है, सफलता का महल केवल और केवल कर्म की नीव पर खड़ा होता है, कमजोर व्यक्ति हमेशा भीड में होता है, जिन्दगी में हर मौके का फायदा उठाओ, लेकिन किसी की मजबूरी का कभी फायदा मत उठाना, क्योंकि जिन्दगी अगर मौका देती है, तो धोखा भी देती है, अपने लिए नहीं तो उन लोगों के लिए कामयाब बन जाओ, जो तुम्हें असाफल देखना चाहते हैं, किताबों से लगाओ रखिये जनाब, याकिन मानिये जिन्दगी में कभी ठोकर नहीं खाना पड़ेगा, अगर जिन्दगी मिली है तो कुछ करके दिखाओ, अगर वक्त खराब है तो उसे बदल कर भी दिखाओ, जो व्यक्ति द्रण निश्चेवाला होता है, वो अपने लक्षे को कभी नहीं बदलता, बलकि उस लक्षे को प्राप्त करने के लिए हर संभव प्रयास करता है, सत्य की खोज में हूँ, इसलिए शान्त और मौ हूँ,